Hello दोस्तों, मैं हूं APURVA SHAH, playback singer, voice coach, live performer, और आज हमारे समक्ष है रंजनी, जिन्होंने 30 डेज SURILA Challenge सिर्फ और सिर्फ 13 डेज के अंदर पूरा किया है। रंजनी, मैं आपको देने लगा हूँ Sur Pratistha Sammaan। It is really a miracle जो आपने करके दिखाया है, from non singer to SURILA in just 13 days.
Thank you sir.
ये कैसे किया वो तो हम जानेंगे ही, but we will start with your introduction. आप कहाँ से हैं, क्या करते हैं, please let us know.
I am a homemaker और uh, मैं I am belong to Chennai. मैं तमिल ब्राह्मण परिवार से हूँ और uh, अभी मैं फ़िलहाल भुवनेश्वर में हूँ मेरे बेटे की पढ़ाई की वजह से।
हम्म।
तो uh, जब मैं आपके जो सोशल मीडिया में हाल ही recently only was very active in the social media and when I saw your actually उम्र बढ़ने की वजह से मुझे लाइक शाइनेस भी आ गया और फोर्टी प्लस हो गया और अब क्या कहाँ से सीखे कैसे सीखे वो समझ भी नहीं पा रहे थे।
Okay,
uh, तो जब मैंने आपका वीडियो देखा तो I just thought let me give a try and क्यों ना कोशिश करें क्योंकि इतना साल तो वेस्ट किया है ऑलरेडी, तो इसके बाद तो कुछ वेट नहीं कर पाएंगे और वेस्ट भी नहीं करना है, तो इसलिए मैंने तुरंत ज्वाइन किया और अ, अभी मैं खुश हूँ कि I am associated with you.
Amazing Ranjani, एक बहुत ही, अ, छोटा लेकिन बहुत ही बड़ा पड़ाव आपने क्रॉस किया है। नॉर्मली इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो 30 डेज होता है, बट मैंने देखा आप काफ़ी रेगुलर थे हर सेशन में, और जो जो बुला गया था वो इनफैक्ट कर रहे थे, वो तो मैं पूछूंगा आपको। And that is the reason बहुत ही कम टाइम के अंदर आपने रिजल्ट दिया। आप कितना टाइम दे रहे थे, अ, रियाज को daily?
Initially पंद्रह से बीस मिनट सर, और उसके बाद आपने बोला कि अ, कम से कम तीस मिनट अ, देना पड़ेगा और क्योंकि मेरा हिल रहे थे, मतलब there was a vibration.
Fluctuation in the voice, okay,
Exactly, and uh, you told, you advised me to practice for some more uh, minutes so that it, you can get perfect.
right. हाँ, हम इसलिए ऐसा कहते हैं कि 15 मिनट्स जो है थोड़ा सा वॉइस में कच्चापन रह जाता है, वॉइस वार्म नहीं होता, but in 30 minutes time you will get the grip of the voice.
Correct. Yes, sir.
और एक टाइम ऐसा आता है कि उसको सुर में से निकालना मुश्किल हो जाता है। You can't stop after 30 minutes. अगर आप टोटली एनग्रोस्ड हो गए हो ना सुर के अंदर, आपको ऐसा लगेगा कोई साधना ब्रेक कर रहा है आप, तो 30 मिनट्स से वो बाहर नहीं निकाल सकता। You, you will cross 30 minutes, but 30 minutes पूरा नहीं हो, पूरा जो है कट टू कट नहीं कर सकते। वो, वो मेरा एक्सपीरियंस है। What was your experience while practicing?
Ranjani, can you share your experience?
Actually Earlier मेरा एंग्जाइटी इश्यूज था, स्ट्रेस था, तो वो डेफिनेटली कम हो गया ये प्रैक्टिस की वजह से। अ, और मेरा शॉर्ट टेम्पर्डनेस भी थोड़ा कम हो गया शायद। मेरे घर वालों से पूछना पड़ेगा।
बट आपके चेहरे से तो दिखता नहीं है आप शॉर्ट टेम्पर्ड है, बट अभी आप बोल रहे हैं तो आपको मानना पड़ेगा।
<laughs>
तो वो सिर्फ तेरह दिन के अंदर आपने देखा उसको एक्सपीरियंस होते हुए कि वो हुआ है आपके अंदर?
धीरे धीरे होते रहे रहते थे sir. Like initially maybe in first week, uh, after first week itself, I slowly started experiencing that I'm becoming calm. Uh, थोड़ा ये uh, रियाज करने से मेरा मेरे खुद का शांति मिल रही है और uh, इसलिए मैं थोड़ी आवाज़ भी थोड़ा कम uh, uh, बोलने लगी और uh, मतलब you only taught me where to put uh, because uh, you you always used to पहले मैं रियाज करते समय इतना हम्म, ऐसे करते थे, तो आपने भी बोला कि नहीं इतना जोर से नहीं मारना है, धीरे से कर, करने के लिए। तो ऐसे ही मैं I I didn't waste my energy by
Right right
so energy has to be uh, gone in a productive way. So that's that is the biggest thing.
right, you need not push your voice. Yes, it should come out naturally.
Yes sir.
और ये आप समझे बहुत अच्छे से। और जैसे जैसे the thing is you been so obedient कि आपने हर एक छोटी छोटी चीज़ें जो है दिमाग में ली, तो आप बात कर रहे हैं तो मुझे समझ में आ रहा है, and you start started feeling the things within, है ना, कि इतना ऐसा हो गया कि आप
Yes sir. वो तो सबकॉन्शियसली होगा सर, आपके जो मतलब रियाज करते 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 रोज आपके आवाज ही हमारा माइंड में आते हैं।
right, but you got it, you got what I said. और वो ट्यून एग्जैक्टली वो फ्रीक्वेंसी के साथ अपने आप अपने आवाज़ को मैच किया। और देखिए क्या फ़र्क ये आया कि आप खुद सॉफ्ट हो गए। तो ये बहुत ये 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 एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है कि किसी को चेंज करना बहुत मुश्किल है लाइफ में, बट वो रियाज के थ्रू वो ऑटोमेटिकली अंदर चेंज आना, ये भी कोई एक एक हैबिट चेंज होना, ये कोई छोटी बात नहीं है। That is really amazing and it's wonderful sharing your, it's wonderful that you share the experience. ये हमारे लिए एक Feather in the cap है कि ऐसा भी हो सकता है, right?
Thank you so much. Thank you sir, thank you.
And what about practicing music? Are you fresher और have you learned before?
जैसे मैंने पहले बोली थी, uh, मेरी माँ गा she she was a classical singer, पर but I didn't learn from her.
Because I just heard how she used to sing and ऐसे ही मेरा भी थोड़ा शौक आ गया, पर मेरा शौक फिल्मी गाने में आ गया, जिसके लिए वो मना मना किए थे।
अच्छा।
तो उन्होंने बोला कि नहीं नहीं हमारे ऑर्थोडॉक्स परंपरा में ये नहीं हो सकते, वो नहीं हो सकते। तो इसलिए मैं सोचा okay let me try from my side and it didn't happen because I got married and it's been twenty years and ऐसे ही चले गए फटाफट। तो अभी मैं रियलाइज़ किया हाल ही हाल में कि uh, कि now I should not waste my time, now I should focus on myself and it's high time that I bring out my you know whatever talent जो भी है भगवान ने दिया है नेचुरली, को थोड़ा फाइन ट्यून करने के लिए आपके जो कोर्स मैंने ज्वाइन।
डेफिनेटली डेफिनेटली क्योंकि हम लोग जो है बेसिकली सुरों पे काम करते हैं और यही सुर आप क्लासिकल में भी यूज़ कर सकते हैं और सुगम में भी, बट हमारी एक्सपर्टीज़ जो है वो सुगम में है। We we expertise in singing film songs, तो शायद आपको भी वही चाहिए था ना फिल्मी गाने में।
Yes sir.
तो धीरे धीरे ये सुर सुर को ठीक करेंगे and then you will be able to sing your favourite songs also.
Yes sure sir.
So this is a step by step process. Ranjani, आप uh, क्या संदेश देना चाहते हैं जो श्रोता गण आपको सुन रहे हैं, जो ऑडियंस आपको सुन रहे हैं, उनको आप क्या मैसेज देना चाहते हैं?
तो age doesn't matter and you can start at any age and Guruji के एडवाइस से आप uh, जितनी भी uh, uh, मतलब however old you are, you can definitely fine tune yourself and uh, you can bring whatever uh, talent you have inside uh, you, you can do miracles.
Amazing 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 story, amazing real life story you have shared. Okay, age is just a number, है ना।
Yes,
सब आप सारी चीज़ें जो है आपके कॉन्शियसनेस में है, जो आपने दिमाग में बना के रखा हुआ है कि बस अब कुछ नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा। Whatever you say is right. अगर आप बोलेंगे कि मैं कर सकता हूँ तो आप कर सकते हो।
correct.
Whatever you feel within it's right, है ना। तो this is just a beginning. ये जो थर्टी डेज़ का आ, इतना छोटा पड़ाव इसलिए दिया गया था ताकि आपको रियलाइज़ हो कि अब में मैंने कर ये कर लिया। Now the another module is we are going to work on all the seven notes, सातों सुर, right?
Sure, sure.
Starting with Shadaj, Rishabh, Gandhar, Madhyam, Pancham, Dhaivat, Nishad and Shadaj Tar. अब इसमें क्या होगा, किस तरह से ये सुरों को गाना without stressing your voice, with the help of voice culture, without straining your voice little bit also, not at all straining is required, और आपकी रेंज भी धीरे धीरे बढ़ती जाएगी।
Okay.
And if you apply all the notes correctly, you will be able to sing the songs also the way it should be.
Yes.
है ना? सो, उसके लिए हम लोगों ने बांधा हुआ है 120 days. See we have a target of each everything. करने के लिए तो पूरी ज़िंदगी है, लेकिन इतने टाइम के अंदर ही करना है, 120 डेज के अंदर। And we call this module Sur Parichay challenge. Okay, so I invite you to this model and thank you so much Ranjani for sharing your journey. It was very very motivational.
Thank you sir. Thank you so much.
Thank.